Welcome students, आज हम लोग क्लास टेंथ physics में आगे के चैप्टर्स के बारे में पढ़ेंगे। पिछले चैप्टर को हम लोग पढ़े इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में, इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर हम लोग पढ़े, electric current, charge, potential difference, work done, heating effect of electric current, domestic wiring वगैरह के बारे में हम लोग जाने थे। यहाँ हम लोगों को जो पढ़ना है, पहले तो हम लोग चैप्टर को समझें। ये magnetism and magnetic effect of current है, हाँ, चुंबकत्वता, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। यहाँ जो टॉपिक आज हम लोग देखेंगे वो होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, magnetic कंपास और compass needle, magnetic field lines and its properties, है ना। एक एक करके हम लोग देखेंगे। पहला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के रिस्पेक्ट में कुछ हिस्ट्री है, उसको हम जानते हैं कि ये इस तरह का जो फिनोमिना था, इस तरह का जो इवेंट्स था, इलेक्ट्रिक करंट का जो ये इफेक्ट था, वो किन के द्वारा देखा गया। इससे पहले आप रिमाइंड कीजिए, पिछले क्लास में आप पढ़े इलेक्ट्रिक करंट के <clears throat> हीटिंग इफेक्ट के बारे में। ये जूल्स के द्वारा दिया गया था। Joule's law of heating effect के, के नाम से हम लोग जानते हैं। H is equal to I square R into T को हम लोग जाने थे। आज हम लोग इलेक्ट्रिक करंट के magnetic effect को जानेंगे। और देखिए, <clears throat> Danish scientist Hans Christian Oersted for the first time in 1890 discovered this effect of electric current. सर्वप्रथम सबसे पहले एक डैनिश साइंटिस्ट थे जिनका नाम हैंस क्रिश्चियन ओस्टर्ड था। इनके द्वारा 1819 ईस्वी में इलेक्ट्रिक करंट के magnetic effect को रीड कर पाए थे वो, या इनके द्वारा सबसे पहले देखा गया था, समझा गया था, है ना। द, <clears throat> अब इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है क्या, तो उसको देखिए। The generation of magnetic field around a conductor when direct current is passed through it is called magnetic effect of current, which is known as electromagnetism. जब किसी वायर से, अब ये स्ट्रेट वायर को लेंगे, है ना, इस चैप्टर में आपको स्ट्रेट वायर से करंट जब फ्लो होता है तो magnetic effect and, uh, direction of, uh, magnetic line of forces और magnetic फील्ड वो अलग होगा। और जब लूप से होकर के, that means coiled wire से होकर के जब इलेक्ट्रिक करंट पास होगा तो वहां magnetic field lines and magnetic field का जो डायरेक्शन है वो दोनों अलग-अलग हम लोगों को समझना है। तो इसलिए हम लोग अभी स्ट्रेट वायर हमेशा current carrying conductor, straight wire, straight conductor का बात करेंगे, करंट कैरिंग स्ट्रेट कंडक्टर और वायर का बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं इस स्टेटमेंट को समझने के लिए। ये स्टेटमेंट ये कह रहा है कि जब एक सीधे वायर से आप इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो करवाते हैं तो <clears throat> उस वायर के अराउंड यानी चारों तरफ एक विशेष तरह का फील्ड डेवलप हो जाता है, एक स्पेशल फील्ड डेवलप हो जाता है, और ये स्पेसिफिक फील्ड magnetic फील्ड कहलाता है। और ये magnetic फील्ड इसलिए कहलाया क्योंकि इसमें देखा गया कि ये magnetic बार की तरह बिहेव कर रहा है, है ना। Magnetic बार की तरह बिहेव करने की वजह से इसको magnetic फील्ड कहा गया। आप मैग्नेट को अगर आइसोलेट करेंगे कि मैग्नेट है क्या, तो हम लोग देखते हैं वो बाइपोलर होता है, अपोजिट पोल में अट्रैक्शन और सेम पोल में रिपल्शन होता है। इन सारे तरह का प्रॉपर्टी जरूर देखा गया था। तो पहले हम लोग देखते हैं कि ये जो स्टेटमेंट है कि इलेक्ट्रिक करंट का जो magnetic effect होगा उसी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहेंगे। और जब एक स्ट्रेट वायर में करंट सप्लाई किया जाता है तो किस तरह से मैग्नेटिज्म डेवलप होता है उसको हम लोग थोड़ा देखते हैं। इसे आगे भी आपको पढ़ाया जाएगा कि जब स्ट्रेट वायर में flow of direction of electric current particular हो, डेफिनिट हो, फिक्स्ड हो, तो फिर magnetic फील्ड का डायरेक्शन किस तरह किस तरह होगा। तो <clears throat> अभी सिर्फ हम लोग समझते हैं कि एक स्ट्रेट वायर है, हो सकता है कि इसका ए और बी दो एंड है। बी से ए की तरफ जब इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया जाता है, बी से ए की तरफ जब इलेक्ट्रिक करंट सप्लाई किया जाता है तो इसमें एक इलेक्ट्रिक <clears throat> इसमें एक magnetic फील्ड क्रिएट होता है इस वायर के चारों तरफ, है ना, around the wire, around the conductor. और उसका डायरेक्शन ये होगा, ध्यान से समझेंगे, इसका डायरेक्शन ये होगा, है ना। इसके अपोजिट यहाँ पर आप देखिए, जब एक वायर है और उसमें ए से बी की तरफ इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है, ए से बी की तरफ इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है, तो इसमें magnetic फील्ड का जो डायरेक्शन होगा वो ये होगा अराउंड द वायर। तो आप समझ ही सकते हैं कि यहाँ पर <clears throat> डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट पर direction of magnetic field depend करता है। इस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को समझाने के लिए हम आपको ये फिगर समझा रहे थे कि ये कंडक्टर, कंडक्टर का सेक्शन ए बी है और यहाँ भी ए बी सेक्शन लिया गया है। जब हम लोग ऊपर की तरफ करंट फ्लो करवा रहे हैं, ये अपवर्ड डाउनवर्ड बहुत बेहतर चीज़ नहीं है। आप इसको ए और बी से भी अगर हम लोग देखें तो बी टू ए अगर करते हैं तो <clears throat> हम लोग देखते हैं क्लॉकवाइज जो है इलेक्ट्रिक magnetic फील्ड का डायरेक्शन डेवलप होता है, जबकि ए से बी की तरफ that means downward electric current flow करवाते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज magnetic फील्ड का डायरेक्शन डेवलप होता है। तो ये स्टर्ड के द्वारा इनिशियली देखा गया था। <clears throat> इसके आगे के लिए भी हम लोग देखेंगे। अभी हम लोग देख रहे थे स्टर्ड का क्या फाइंडिंग था। स्टर्ड 1819 में अपना फाइंडिंग दिए, उसके जस्ट बाद 1820 में French physicist Henri Ampere showed that the two parallel wires carrying current in the same direction attract each other. <clears throat> ये स्टर्ड अपने एक्सपेरिमेंट में जस्ट आफ्टर ईयर उन्होंने ये बताया कि जब दो वायर पैरेलल रखा हुआ हो और उसमें सेम डायरेक्शन में करंट पास करता हो, देखिए यहाँ लिखा हुआ है direction, same direction attracted each other, है ना, attract each other, that means वो एक दूसरे को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। अब अट्रैक्शन जो हो रहा है इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो के बाद हो रहा है, तो एक तो इलेक्ट्रिसिटी का यहाँ पर रोल है, है ना, और इलेक्ट्रिसिटी के बाद किस तरह का रोल है, तो मैग्नेटिज्म लाइक इफेक्ट क्रिएट हो रहा है, इसी वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है। इसको आप बार बार समझा रहे हैं हम, समझिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म क्या है। अभी इससे आगे एक और फाइंडिंग पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि इलेक्ट्रिक करंट के थ्रू magnetic effect क्रिएट होता है, तो मैग्नेटिज्म के थ्रू इलेक्ट्रिक करंट जनरेट किया जा सकता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जा सकता है, उस पर भी बात करेंगे। <clears throat> तो इनका फाइंडिंग था कि अगर सेम डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है पैरेलल वायर्स के बीच, स्ट्रेट वायर्स के बीच, तो ऐसे कंडीशन में उन दोनों में अट्रैक्शन होगा, उन दोनों में अट्रैक्शन होगा। ऐसे एक फिर से ए बी सेक्शन का वायर लेते हैं और करंट अपवर्ड डायरेक्शन में फ्लो होता है, और फिर एक सी डी सेक्शन का वायर ले लीजिए और उसमें भी करंट अपवर्ड डायरेक्शन में पास आउट होता है। तो ऐसे कंडीशन में एक दूसरे में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, ये फाइंडिंग था। और इसका वाइस वर्सा हुआ उल्टा, देखिए क्या, जब एक में करंट अपवर्ड जा रहा हो और दूसरे वायर में करंट, दूसरे वायर में करंट डाउनवर्ड हो, तो ऐसे कंडीशन में यहाँ कहा कि रिपल्सन देखने को मिलता है। ये इनका अपना फाइंडिंग था। अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं इस चैप्टर के सेक्शन के हिस्टोरिकल पार्ट को पढ़ रहे हैं कि किस वैज्ञानिक के द्वारा ये कंसेप्ट या इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म स्टार्ट किया गया। तो यहाँ पर देख रहे हैं अट्रैक्शन और यहाँ पर रिपल्सन। अट्रैक्शन किस केस में है, जब सेम डायरेक्शन में पैरेलल वायर्स में करंट फ्लो कर रहा हो, जब अपोजिट डायरेक्शन में पैरेलल वायर्स में करंट फ्लो कर रहा हो तो उसको हम लोग रिपल्सन का नाम देते हैं, है ना। आगे देखिए वही चीज आगे लिखा गया है, where is the wires carrying current in the opposite direction repel each other, है ना, एक दूसरे को रिपल करता है, जो सेकंड पोजीशन में है। इसके आगे कुछ समय बीतने के बाद फैराडेज के द्वारा एक अलग तरह का फाइंडिंग दिया गया, रिलेटेड था, थोड़ा सा अलग था, so that while current could create a magnetic field, a magnet also could generate electricity, है ना? कि जब <clears throat> पहले के दो वैज्ञानिक इस तरह के बात का पुष्टि कर चुके थे, एक्सपेरिमेंटली वो शो कर चुके थे, करंट फ्लो करने पर magnetic effect क्रिएट होता है, है ना, तो इनके द्वारा ये कहा गया, फैराडे के द्वारा ये कहा गया कि जब <clears throat> electric current magnetic field create करने में कैपेबल है तो magnetic फील्ड के द्वारा इलेक्ट्रिक करंट या इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जा सकता है, है ना, इस तरह का बात कहा गया। इलेक्ट्रिक करंट से magnetic, इलेक्ट्रिक करंट से magnetic फील्ड का बनना और magnetic फील्ड से इलेक्ट्रिक करंट का जनरेट होना इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहलाता है टोटली, ठीक है ना। तो <clears throat> आगे अब हम लोग देखते हैं कि किस तरह से सेकंड पॉइंट हमारा magnetic कंपास और कंपास निडल एक्ट करता है और ये है क्या।
देखिए magnetic कंपास और कंपास निडल दोनों ही नाम से ये जाना जाता है। आप magnetic कंपास भी बोल सकते हैं, कंपास निडल भी बोल सकते हैं। ये है क्या उसके बारे में, it is a small and light magnetic needle. <clears throat> कहा कि ये काफ़ी हल्का और छोटा magnetic नीडल होता है जो pivoted at its centre in the small. अब यहाँ पर पहले तो पाइवोट किया गया है, that means fix किया गया है इसके सेंटर में। ये जो निडल है बहुत ही छोटा और हल्का होगा जो कि इसके सेंटर में, कंपास के केज के सेंटर में ये पाइवोट किया होगा, बंधा हुआ होगा, क्लिप्ड होगा इन द स्मॉल एल्यूमिनियम और ब्रास केज। और ये जो केज होगा, जो इसका कवर होगा जिसमें ये सारा सिस्टम अडेप्टेड है, उसको हम लोग केज कहेंगे। ये एल्यूमिनियम और ब्रास का होगा। ये सारा चीज़ कंसेप्चुअल है, ये किसी और भी magnetic मेटल्स का नहीं हो सकता है, वैसे सब्सटेंस के नहीं हो सकते हैं जो मैग्नेट के द्वारा अफेक्टेड हों, जैसे कि ये आयरन का नहीं हो सकता है, है ना। ये अदर एलिमेंट्स बहुत सारे ऐसे एलॉय भी हैं जिसका नहीं हो सकता, जिसमें आयरन का हो ये, है ना। तो <clears throat> एल्यूमिनियम या ब्रास का ये केज होगा और ऊपर से इस पर ग्लास का कवर होगा, जो यहाँ पर लिखा भी गया है cage with a glass top, यानी इसके टॉप पर ग्लास लगा होगा। अभी आप पढ़े हैं कि ये काफ़ी लाइट एंड स्मॉल होता है। अगर ये ओपन हो तो इस पर एयर का भी इफेक्ट पड़ेगा और डायरेक्शन ऑफ magnetic फील्ड बेहतर समझ में नहीं आ सकता है आपको। अब इसका जो फंक्शन है उस पर थोड़ा सा बात करते हैं, थोड़ा ये देख लीजिए। The pointed and pointed painted end, pointed and painted आपको यहाँ दिखलाया गया है, इसको वर्ड से देखेंगे तो आपको पता चलेगा। यहाँ पर हम कोशिश किए इसको डार्क कर देने का, लाइन लाइन करके। तो ये पॉइंटेड एंड डार्क एंड जो है वो नॉर्थ पोल को शो करता है। Of the pointer indicates the north direction, है ना, नॉर्थ डायरेक्शन को शो करेगा। जब आप कंपास को इस तरह से रखेंगे तो कंपास का ये जनरली ये रेड कलर का पॉइंटिंग होगा। तो कंपास को जब हम लोग <clears throat> ट्रांसवर्स कंडीशन में रखते हैं, parallel to the earth surface रखते हैं, तो थोड़े इंट्रैक्शन इंट्रैक्शन के बाद जब हम लोग इसको सैकिंग वगैरह बंद कर देते हैं तो <clears throat> देखेंगे कि जो इसका रेड पॉइंटर है, रेड साइड पॉइंटर है, वो north of the earth stable हो जाएगा, स्टेशनरी कंडीशन में चला जाएगा। इसका ये मतलब हो रहा है कि ये नॉर्थ डायरेक्शन को शो करेगा, है ना, अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन को शो कर दिया। ये जो हमारा अर्थ मैग्नेटिज्म है वो टोटली है नहीं वर्टिकल कंडीशन में, टिल्टेड कंडीशन है, उसको भी बात करेंगे आगे। तो <clears throat> ये नॉर्थ डायरेक्शन में चला जाएगा। तो अब ये समझिए कि ये जो पॉइंटर है वो नॉर्थ डायरेक्शन में क्यों शिफ्ट किया। Magnetic इंट्रैक्शन के बारे में आप पहले से भी पढ़ चुके हैं पिछले क्लासेस में, उसमें बताया गया कि सेम पोल में रिपल्सन होता है और अपोजिट पोल में अट्रैक्शन होता है। दैट मीन्स ये जो पॉइंटर रेड कलर का होगा, रेड साइड वाला पॉइंटर होगा, वो जो है ना असल में मैग्नेटाइज्ड होता है, यानी कि ये जो magnetic निडल है ना वो असल में ऑलरेडी एक मैग्नेट होता है और वो <clears throat> रेड वाला साउथ पोल शो करता है, जबकि जो कलरलेस होता है वो नॉर्थ पोल शो करता है ऑफ द पॉइंटर। और <clears throat> आपको हम बार बार बता रहे हैं कि जब आप स्टेबल कंडीशन में magnetic कंपास को रखेंगे तो रेड पोल अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन में होगा। इसका वजह होगा कि ये नॉर्थ डायरेक्शन में इसलिए है क्योंकि ये ऑलरेडी खुद साउथ है, साउथ एंड नॉर्थ में अट्रैक्शन होगा और ये नॉर्थ की तरफ मूव कर जाएगा, अपोजिट पोल में अट्रैक्शन होता है। तो ये है magnetic कंपास और निडल। कई बार इसको शॉर्ट क्वेश्चन में डाला गया हुआ है, दो मार्क्स में पूछा जा सकता है, तो इसको आप नोट कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट टॉपिक हमारा था magnetic field. Magnetic field lines और magnetic फील्ड के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, magnetic लाइन ऑफ फोर्सेस के बारे में। तो इसको लिखा गया the line of forces between two opposite poles in a magnet are called magnetic field lines. हाँ, दो Magnetes के बीच, सॉरी दो अपोजिट पोल्स के बीच एक ही मैग्नेट में अगर हम बात करें, ड्रॉ कर रहे हैं, जैसे यहाँ नॉर्थ है और यहाँ साउथ है, तो इन दोनों के बीच जो लाइन ऑफ फोर्सेस होगा, अभी हम डायरेक्शन नहीं लिख रहे हैं, सिर्फ लाइन ऑफ फोर्सेस ड्रॉ कर रहे हैं, अलग अलग डिस्टेंस पर अलग अलग लाइन ऑफ फोर्सेस होगा इस तरह से, और कुछ लाइन ऑफ फोर्सेस ये इस तरह से निकलते हुए यहाँ टर्मिनेट करेंगे, इस पर बात कर रहे हैं अभी हम लोग। और जब हम लोग इसके एक्सिस पर आएंगे तो ये स्ट्रेट होगा, इसके एक्सिस पर ये ऑलरेडी स्ट्रेट हो जाता है। ये एक मैग्नेट बार लिए हैं और इसमें हम लोग लाइन ऑफ फोर्सेस को देखने का काम करते हैं। यहाँ पर बताया गया कि अपोजिट पोल्स के या two opposite poles of a magnet के बीच का जो लाइन ऑफ फोर्सेस होगा, जो magnetic फील्ड के अंदर होता है, इसको हम लोग <clears throat> magnetic फील्ड लाइंस बोलते हैं। एक और बात समझ लें, magnetic फील्ड लाइंस को ही हम लोग magnetic लाइन ऑफ फोर्सेस भी कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक खास डायरेक्शन होता है इसका, है ना। जब magnetic फील्ड का बात करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड का बात करेंगे, इस तरह का कोई भी फील्ड होता है ना, तो वो स्पेसिफिक और डेफिनेट डायरेक्शन बेस्ड होता है। और ऐसे कंडीशन में चूंकि ये magnetic फील्ड लाइंस है तो इसका भी एक फिक्स्ड डायरेक्शन होगा। और ये फिक्स्ड डायरेक्शन क्या होगा, हमेशा लाइन ऑफ फोर्सेस का डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ होगा। हमेशा क्या होगा, नॉर्थ टू साउथ होगा, है ना। इसका ये नॉर्थ यानी कि नॉर्थ से ये <clears throat> इमिट करेगा, और साउथ में टर्मिनेट कर जाएगा। यहाँ से प्रोड्यूस होगा, यहाँ टर्मिनेट कर जाएगा, है ना। यहाँ भी आप देख रहे हैं नीचे नॉर्थ से यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहा है और साउथ में टर्मिनेट कर जा रहा है ना, साउथ में ख़त्म हो जा रहा है, एंटर कर जा रहा है, जो आप कहें। यहाँ पर भी वही चीज़ हम लोग देख रहे हैं। और यहाँ जब एक्सिस पर पहुँचते हैं तो magnetic line of forces straight हो जाता है। ये <clears throat> magnetic फील्ड लाइंस को कैसे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं प्रैक्टिकली, अगर इसको ड्रॉ करने का बात किया जाए, हम कैसे मान लें ये नॉर्थ टू साउथ होता है या इस तरह का लूप भी बनाता है, है ना, इसको हम लोग कैसे मान लेंगे। तो देखिए, जब एक magnetic मैग्नेट बार को आप इस तरह से नॉर्थ साउथ मैग्नेट बार है, यहाँ पर कंपास लाएंगे, कंपास निडल को लाएंगे, magnetic कंपास को लाएंगे, तो आप समझ ही सकते हैं कि इसका जो रेड पॉइंटर होगा वो अवे फ्रॉम द नॉर्थ हो जाएगा, क्योंकि वो <clears throat> खुद नॉर्थ डायरेक्शन यानी नॉर्थ पोलैरिटी का होता है। तो नॉर्थ पोलैरिटी का होगा तो इस तरह से देखेंगे ना कि ये अरेंज हो जाएगा, है? फिर अगला कंपास लाएंगे तो देखेंगे इस तरह से अरेंज हो रहा है, फिर अगला कंपास इस तरह से अरेंज हो रहा है, फिर इस तरह से अरेंज होगा, है ना। ये अरेंजमेंट ऑफ <clears throat> कंपास निडल जो है ना, ये आपको दिखेगा। ये जो है ना अपर, यहाँ पर आप समझ लें ये जो अपर है वो रेड पॉइंटर है, तो ये red pointer that mean south polarity का नॉर्थ से अवे हो जाएगा, है ना, <clears throat> सॉरी नॉर्थ पोलैरिटी का होगा। अभी देखिए ये रेड वाला जो पॉइंटर है ये अवे अरेंज होगा, एक ही डायरेक्शन में अरेंज होता है, अलाइंड जिसको हम लोग बोल सकते हैं, अलाइंड हो जाना, पंक्तिबद्ध हो जाना, तो ये पंक्तिबद्ध हो जाता है। अब ये जब पंक्तिबद्ध हो गया तो इससे पता चलता है कि magnetic, अब ये डिस्टेंस पर हम लोग रख रहे थे, अब एक पेंसिल से स्केच कर लेंगे, वहाँ से कंपास को हटाएंगे, स्केच कर लेंगे कि किस डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन शो कर रहा था magnetic निडल, और ये एक ड्रॉ होगा। इसी तरह से आप कई जगह कई अलग अलग डिस्टेंस पर लाइन ऑफ फोर्सेस को ड्रॉ कर सकते हैं। और इसमें जब लाइन ऑफ फोर्सेस को ड्रॉ करते हैं तो कुछ खास चीज़ों चीज़ का ये को फॉलो करता है ये लाइन ऑफ फोर्सेस। ये जो <clears throat> इसका प्रॉपर्टी है, है ना, उसको हम लोग जानेंगे कि magnetic लाइन ऑफ फोर्सेस के प्रॉपर्टी क्या है। तो कैसे ड्रॉ किया जाता है वो हम आपको समझाए। यहाँ पर magnetic फील्ड लाइंस के कैसे डायरेक्शन होंगे और किस तरह से ड्रॉ किया जा सकता है उसको भी आप यहाँ देख सकते हैं। प्रैक्टिकली ऐसे ड्रॉ किया जाता है। और ये अगर आपसे कोई पूछ दे कि magnetic field line line forces का डायरेक्शन क्या होता है तो आपको बताना है हमेशा नॉर्थ टू साउथ होता है, है ना। और ये जो है ना कर्व कहाँ बनेगा, तो <clears throat> आ, ये जो एक्सिस है ना, एक्सिस के ऊपर और नीचे के जो भी लाइन ऑफ फोर्सेस होंगे वो कर्व बनाएंगे, लेकिन जो एक्सिस के लाइन ऑफ फोर्सेस होंगे लाइन वो हमेशा स्ट्रेट वे में ही होंगे। वो हम प्रॉपर्टी में हम लोग देखेंगे।
अभी हम लोग देख रहे थे magnetic फील्ड लाइंस, है ना, इसी को हम लोग दूसरे नाम magnetic फील्ड लाइंस का दूसरा नाम हम लोग अभी जान रहे थे magnetic लाइन ऑफ फोर्सेस। अब इसके प्रॉपर्टीज को देखें, यहाँ तीन प्रॉपर्टीज आपको दिखलाया गया, एक एक करके हम लोग समझेंगे। Magnetic field lines start at the north and end at the south pole, है ना। देखिए यहाँ पर north and south magnetic bar आपको दिखलाया गया, पोलैरिटी नॉर्थ एंड साउथ के रूप में यहाँ पर। अभी नॉर्थ से ये स्टार्ट हो रहा है और एंड कहाँ कर रहा है, साउथ में, है ना। तो ये प्रॉपर्टी हो गया लाइन ऑफ फोर्सेस का, magnetic field line of forces का ये एक प्रॉपर्टी हो गया कि हमेशा नॉर्थ से स्टार्ट होगा और साउथ में जाकर के एंड कर जाएगा, है ना। दूसरा देखिए, magnetic field lines do not intersect each other. आप इसको देखेंगे ना तो कोई भी लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता है, दैट मीन्स ओवरकम नहीं होगा, है ना, एक दूसरे को काटेगा नहीं। यहाँ पर जो भी लाइन है सेपरेटेड लाइन होंगे, लाइन्स होंगे, हाँ, तो ये भी इसका प्रॉपर्टी ही है। तीसरा है the degree of closeness of field lines depends upon the strength of magnetic field. एक बात को आप दिमाग में रखें, magnetic फील्ड का जो स्ट्रेंथ होता होता है ना, वो पोल्स के <clears throat> क्लोज में ज़्यादा स्ट्रांग होता है। जैसे नॉर्थ के पास इसका magnetic फील्ड ज़्यादा स्ट्रेंथ का होगा, साउथ के पास इसका magnetic फील्ड ज़्यादा स्ट्रेंथ का होगा। तो ऐसे में बोला कि magnetic field of line lines जो हैं <clears throat> उसका क्लोजनेस इस बात पर डिपेंड करेगा कि magnetic फील्ड का स्ट्रेंथ क्या है। तो जहां स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा वहां पर closeness of field of lines ज़्यादा होंगे, और जहां magnetic फील्ड का स्ट्रेंथ कम होगा उसका क्लोजनेस कम होगा, दैट मीन्स फार डिस्टेंस पर होगा। अब देखिए इस चीज़ को, इसको बहुत ही अच्छे से समझिए। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ जो डिस्टेंस है वो काफ़ी कम है, जबकि यहाँ जो डिस्टेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, है ना। अभी देखिए पोल के पास का डिस्टेंस जो है ना, distance between the line of forces, वो क्या है, कम है, और जब जैसे ही पोल से अवे जाते हैं तो ये डिस्टेंस बढ़ता चला जाता है। ये चीज़ बता रहा था आपका थर्ड पॉइंट, है ना। और एक और कुछ है इसमें कि <clears throat> जिस तरह से आप दूर होते चले जाएंगे मैग्नेट से, मैग्नेट से डिस्टेंस, हम वर्टिकल डिस्टेंस का बात कर रहे हैं यहाँ पर, पोलैरिटी का बात नहीं हो रहा है। वर्टिकल डिस्टेंस से जैसे जैसे दूर होते चले जाएंगे number of line of forces घटता चला जाएगा, है ना। और ऐसे में कहा जा सकता है magnetic फील्ड का स्ट्रेंथ घटता चला जाता है। तो ये सब कुछ प्रॉपर्टीज था। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग अगले क्लास में इससे आगे के टॉपिक्स के बारे में जानेंगे।